आईनेक्स मीडिया केस में आज होगी दिल्ली की राउ जेवे नियु कोट में सुनवाई। आज से मुस्लिम पक्षकार चीफ जस्टिस रंजन गोगोई की पीठ के सामने रखेंगे अपने तर्क। उत्तर प्रदेश में योगी सरकार की बढ़ेगी मुश्किल। आज सपा के कारेकरता सरकार की नीतियों के खिलाफ बोलेंगे हल्ला। राजी के अलग-अलग जिलों में सडकों पर उत्रेंगे कारेकरता कानून नीती को लेकर योगी सरकार के खिलाफ होगा प्रदर्शन करनाटक में कॉंग्रेस के संकट मोचन पर गहराया संकट मनी लॉंडरिंग के मामले में कॉंग्रेस नेता डी के शिपकुमार से आज भी प्रवर्तन निदेशाले करेगा पूछताच शिपकुमार ने की थी एडी से सोंबार को पूछताच ना करने की अपील एडी ने किया इनकार आज से शुरू होगी आर्थिक गर्णा उद्यमों की वास्तवी का आर्थिक स्थिती की जानकारी जुटाएगी सरकार पूरी तरह गोपनी रखी जाएगी जनगर्णा की जानकारी आर्थिक गर्णा से लोगों के जीवन स्तर को सुधारने के लिए नीती निर्मान में मिलेगी मदद रोजगार के आउसर भी होंगे पैदा पुर्व केंद्री मंत्री स्वामी चिनमया नंद पर आज होगी सुप्रिम कोर्ट में सुनवाई अदालत में पेश होगी सोशल मीडिया के जरीए आरोप लगाने वाली चात्रा वकीलों के एक समूह ने चीफ जिस्टिस रंजन गोगोई को पत्र भेज कर की थी मामले में सुनवाई की अपील आज से पांच दिवसी विदेशी दोरे पर जाएंगे नए नौसेना प्रमुख एड्मिरल करम बीर सिंग आस्ट्रेलिया और नियुजिलेंड की करेंगे यात्रा दोनों देशों के साथ भारत के रक्षा सयोग को और मजबूत बनाने पर देंगे जोग आज मिशन चंद्रयान दो के लिए बड़ा दिन पांचमी कक्षा में सफलता प्रुवक प्रवेश के बाद आज लेंडर विक्रम और बीटर से हो जाएगा अलग साथ सितंबर को चांद के दक्षिनी ध्रुब ख्षेत्र में करेगा सौफ्ट लैंडिंग चांद के दक्षिनी हिस्से पर उतरने के साथ ही भारत रचेगा इतिहास भारी बारिश ने बढ़ाई लोगों की परेशानी राजधानी दिल्ली में आज भी बारिश के आसार उत्रा खंड में मौसम विभाग ने जारी किया औरेंज अलट प्रशासन ने खत्रे की आशंका को देखते हुए मुख्य मारगों को किया बंद और आज देश भर में मनाई जा रही है गणेश चतूर्थी गणपती बप्पा मोरिया के साथ आज पूरे देश में हो रही है भगवान गणेश की पूजा मुंबई में फिल्मी सितारों के घर गणेश उत्सब की खास धूम